स्वागदे दोस्तों आप सभी को टिकराच यूटुब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A50 या फिर किसी भी Samsung Mobile में यदि आपका Network का Problem आ रहा है Network आपका काम नहीं कर रहा है, Network शो नहीं होता है या फिर Network से related आपका जितना भी Problem है उसे आप कैसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको step by step guide बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहे हैं और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिगा और दोस्तो यहाँ पर येदि आप online पैसे कमाना चाते हैं तो वीडियो description link चेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तो चलिए बिना देर की हुए शुरू करते तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि हमें बहुत बार क्या होता है कि हमें अपना सैमसंग मुबायल पे network show नहीं होता है नेटवर्क से काम नहीं करता है, वोल्टी सपोर्ट नहीं करता है और हम जब कॉल करते हैं तब कॉल कनेक्ट सही से नहीं हो पाता है तो यहां पे नेटवर्क से रिलेटेट बहुत सारा प्रॉब्लम्स जो हमें अपने Samsung मुबाइल में देखने के लिए मिलता है तो दोस्तो इसे solve करने के लिए मैं आपको यहां पे कम से कम 3-4 solution बताऊंगा जिसके मदद से आप अपना problem को definitely solve कर सकते हैं देखे दोस्तो सबसे पहले तो आपको जाना है अपने mobile का settings पे settings पे चले जाएगा और उसके बाद में आपको सबसे पहले connection का option मिलेगा connection के ओपर क्लिक कीजिएगा और यहां पे आपको sim card manager मिलेगा उसके ओपर क्लिक कीजिएगा और यहां पे यहां पे आपका dual sim है तो जो भी sim में आपको problem आ रहा है वो sim के ओपर आप simply click कर लिजिएगा अभी click करने के बाद में दोस्तों यहां पे आपको network mode का option दिखाए देगा यह network mode के उपर आपको click करना है ठीक है और यहां पे आपको काफी सारा option दिखाए दे रहा है जिसके आप देख सकते हो LTE 3G 2G auto connect 3G 2G LTE only तो यहां पे आपको select करना है LTE 3G 2G auto connect ठीक है तो यह आपक LTE 3G 2G connect करके रखते हो तो आपका mobile यह वोल्टी है तो क्या होता है कि आपका यहां पर network सहीशे काम नहीं करेगा तो आपको LTE 3G 2G auto connect select करना है उसके बाद में simply आप वापस चले जाए और वापस back जाने के बाद में दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है और एक बार आपक network पे mobile network पे जाने के बाद में दोस्तों यहां पे आप देख सकते SIM1, SIM2 तो यहां से भी आप जो है वो select कर सकते ठीक है और यहां पे आपको VOLTE जो है यह आपको enable रखना है ठीक है और उसके बाद में simply दोस्तों आपको फिर से connection पे जाना है और connection पे जाने के बाद आपको यहां पर अपका आपका अल्रेडी है तो आप मैनुवेली सलेक किजहाएं और में आपका मोबायल जितना भी नज़िक आपका टावर है वह यहां पर डिटक कर लेगा आपका जो भी ने ट्रक है वो show करेगा तो manually वो select करके आप अपना network को set up कर सकते हैं लेकिन वो ज्यादा देर तक नहीं चलता है ठीक है क्योंकि जहां तक automatically select नहीं होगा तो वो manually ज्यादा तक सही से नहीं रहता लेकिन कुछ देर के लिए आप अपने home network में वो इस्तेमाल कर सकते हैं तो दोस्तों यह आप यहां से आपके हिसाप से कर सकते हैं अभी हम back चले जाते हैं दोस्तों यह दो करने के बाद में आपका problem definitely solve on us चाहिए बाइचें से दी नहीं होता है तो दोस्तों मैं आपको suggest करूँगा कि एक बार आप जो है अपना mobile का network में जाके sim card में चले जाएए और sim card को एक बार आप बंद कर दीजेगा ठीक है आपका sim card को एक बार आप यहां पर बंद कर दीजेगा तो यह बंद करने के बाद में mobile को एक बार switch off कीजेगा और आपका sim जो है sim का holder जो है connector वो से आप eject करके sim card को एक बार निकाल लिए और दुबारा गुसा के आप यहीं पर आके sim को enable किजेगा आपका problem solve हो जाना चाहिए ठीक है यह तीन solution करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए by any chance दोस्तों यह दिए आपको फिर भी network से related problem आ रहा है आपके mobile में तो simply आप अपने mobile का settings पे चले जाए और यहां पे दोस्तों देखिए last take option बचा है जो कि यहा पे हमें software update करने का option दिया गया है software update पे चले जाए और software update पे चले जाने के बाद में download and install या फिर last update यहां पे download and install पे click किजेगा और यहां पे आपका जो है software update check होगा ठीक है कभी-कभी क्या होता है कि हमारे अपने handset पर क्या होता है कि हमें problems निकल जाता है तो इसलिए company जो है network से related काफी कुछ नया लाता है काफी कुछ नया feature लाता है तागि हमारा network सही से काम कर पाए तो इसलिए यह आपका system आपको update मांगता है तो आपको यहां पे update कर लेना है क्योंकि मेरा यहां पी already updated है तो मुझे updated करने का जरूरत नहीं है ठीक है यह आप कर सकते है दोस्तों औ backup कर लीजेगा और उसके बाद में backup and restore पे चले जाके यहां पर data रिस्टोर कर सकते हैं यह करने के बाद में आपका problem solve हो जाएगा लेकिन यह last option है ठीक है अब दोस्तों यह सारा कुछ करने के बाद में problem आपको फिर भी show होता है तो आपको मैं lastly suggest करना चाहूंगा कि आप past में करना है ठीक है और दोस्तों यहां पी आपका hardware में कुछ problem होता है सीम का slot वगेरा में कुछ problem होता है उस वजह से भी आपको problem हो सकता है वह case में तो आपको technician को visit करके आपको mobile दिखाना होगा ठीक है तो यह था दोस्तों completely solution उमीद करता हूँ कि आपको video पसंद आया होगा तक्स वर ओचिंग